नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का YouTube channel aayiye padtehai में। आपका अपना YouTube channel है। सभी आरएस साथियों को एक बार फिर से बधाइयाँ, शुभकामनाएँ और कॉन्ग्रेचुलेसन कि आपने प्री मेंस करके मेंस की तैयारी कर रहे हो, प्री पास करके, ठीक है। इस मेंस के सफ़र में, मेंस का जो ये सुनहरा सफ़र है, इसमें हम आपके साथ हैं, आपका YouTube channel आपके साथ है। aayiye padtehai हैं। आपकी हर प्रकार की जो भी परेशानियाँ उनको सोल्व करने के लिए हम यहाँ पर बैठे हुए हैं। आप हमसे Telegram पर कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप हमसे Facebook पर जुड़ सकते हैं, यूट्यूब पर तो आप जुड़ ही रहे हैं। तो इस वाले जो आज का ये सेशन है, इसमें हम आपके लिए जियोलॉजी का और वर्ल्ड ज्योग्राफी का पेपर लेकर आ रहे हैं, प्लस स्पोर्ट्स एंड योगा। ये पेपर, ये वीडियो हम आपको दो खंडों में पूरा करवाएंगे, ठीक है, क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा, काफ़ी लंबा हो जाएगा, टाइम कम है। 5 दिसंबर का पेपर है ये, Springboard एकेडमी रिद्धि सिद्धि पर है, जयपुर के अंदर, ठीक है। काफ़ी अच्छा पेपर है। आइए देखते हैं इसके क्वेश्चंस किस प्रकार के आते हैं, ठीक है। और शुरू करने से पहले हम आपको बता दें दोस्तों, जो ये पेपर इसमें 200 नंबर की मार्किंग है और 40 हिंदी वाले सेक्शन की। हिंदी वाले सेक्शन के लिए वीडियो हमने पहले ही अपलोड कर दिया है। और यह है जियोलॉजी और वर्ल्ड ज्योग्राफी और स्पोर्ट्स योगा वाले 200 नंबर का। एक एक क्वेश्चन बारी बारी से हम देखते हैं। यहाँ पर नाम लिखना होता है, सभी को पता है, मीडियम क्या है आपका, Hindi, English, roll number etcetera. ये इंपॉर्टेंट नोटिस है, नोट्स है जो आप सभी को पता ही है। आप मतलब अच्छे से लिखना है, काट छाट नहीं करना है, शुद्ध रूप में लिखना है, ठीक है। और टू द पॉइंट लिखना है। 2 नंबर के क्वेश्चन है तो आपको जो पूछा है वही लिखना है। इस प्रकार से आपको ये बेसिक, बेसिक नॉलेज है, ठीक है। अब क्वेश्चन शुरू करते हैं, हम देखते हैं। आपको शुरू करने से पहले एक चीज़ और बताते हैं। अगर आपको RS mains test series या फिर नोट्स और इसके अलावा भी आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही है आरएस से रिलेटेड, बेझिझक आप हमें कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। WhatsApp number 9549227722। आप चाहे किसी भी कोने में हो, ऑल ऑफ इंडिया में आप कहीं भी हो, राजस्थान में हो तो बहुत अच्छी बात है, आप ऑल ऑफ इंडिया में कहीं भी हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। हमारा नंबर आपको प्रोवाइड करवा दिया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको और भी चीज़ें मिल जाएगी, ठीक है। देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए, YouTube channel को सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 1 है, 15 शब्दों में आपको लिखना होता है और 2 नंबर की मार्किंग होती है। तो 15 वाले शब्दों में आपको दो ही चीज़ ध्यान रखनी है, आपको जितना आता है उतना ही लिखना है, ठीक है। नहीं आता है तो आपको अनाप शनाप मतलब अनावश्यक चीज़ें पेश नहीं करनी है, आपको छोड़ देना है। क्योंकि अगर आप स्टार्टिंग में ही अगर आप गलत लिखते हो तो एग्जामिनर जो कॉपी चेक करता है उसके दिमाग पर एक नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है। चलो ठीक है, ये पूछा, इस ये लिखा है, अला हटाओ, रॉन्ग। इस चक्कर में आपका जो सही क्वेश्चन होता है उसको भी वो रॉन्ग कर देता है और आप कुछ नहीं कर सकते। आपके अगर 2 नंबर भी कम होते हैं तो आप रैंक में आरएस से आपको आरपीएस मिलेगा। हम चाहते हैं आप आरएस बनो, आरपीएस बनो, जो भी बनो, लेकिन अच्छी सर्विस आपको मिले जिससे कि आप अपने सपने, समाज के जो भी है ड्रीम्स पूरा करो आप, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन फर्स्ट।
भूगर्भ की संरचना की जानकारी के साधन पूछा आपसे। What are the sources of information regarding international structure of earth. जो अर्थ का जो इंटरनेशनल वो इंटरनल स्ट्रक्चर होता है, संरचना, उनकी जानकारी के साधन क्या है, what is sources. वो सोर्स आपको सिर्फ नाम लिखने हैं यहाँ पर, क्या क्या सोर्स है। तो आप अगर थोड़ा सा बड़ा करके लिख सकते हो कि साधन दो प्रकार के होते हैं, प्रत्यक्ष साधन और एक होता है अप्रत्यक्ष साधन। अगर आपको ये भी नहीं आता है, आप सिंपल लिख दीजिए कि भाई एक तो ज्वालामुखी से, खनन एवं खुदाई से, ठीक है, या फिर आप जैसे उल्का पिंड होते हैं उनसे भी जानकारी मिलती है, गुरुत्वाकर्षण बल से भी जानकारी मिलती है, और मॉडल आंसर की हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे, उसमें से आप अच्छे से इस क्वेश्चन को और कर सकते हो। लेकिन हम आपको यहाँ पर एक बेसिक गाइडेंस दे रहे हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चंस को एक अटेम्प्ट करने का तैयार, तैयार तरीका होना चाहिए एस्पिरेंट्स का। क्वेश्चन नंबर टू बहुत अच्छा क्वेश्चन है, नेम फोर हॉट डेजर्ट्स, चार गर्म मरुस्थलों के नाम आपको लिखिए, ये पूछा है। नाम पूछा है तो नाम ही लिखना है, ज़्यादा एक्सप्लेन करने का आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। चार पूछे हैं तो इस प्रकार से आप चार लिख दीजिए, एक दो तीन चार, या फिर आप दूसरा यहाँ लिख दीजिए, फोर यहाँ लिख दीजिए, पहला और दूसरा यहाँ लिख दीजिए, तीसरा यहाँ लिख दीजिए, कैसे भी करके आप लिखिए, लेकिन चार नाम लिखने हैं। हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं चार नाम। सबसे फेमस एक तो सहारा मरुस्थल, ठीक है, दूसरा हम आपको बता रहे हैं आटाकामा मरुस्थल, आटाकामा मरुस्थल, तीसरा हम आपको बता रहे हैं ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल, ठीक है, चौथा हम आपको बता रहे हैं मोजावे। हम आपको चार से भी ज़्यादा बता रहे हैं यहाँ पर, ताकि आप एक याद कर सकते हो। एक आप सबको पता है थार का मरुस्थल जो अपने है इंडिया में ही है, एक है कालाहारी, कालाहारी। आपको चार पूछा तो चार ही लिखना, ना कि पाँच, बिल्कुल इस चीज़ का ध्यान रखना है। कम लिख दो, अगर नहीं आ रहे तीन लिख दो, लेकिन पाँच मत लिखो, क्योंकि आपसे चार पूछा तो एग्जाम में समझेगा अच्छा ओवर स्मार्ट है, पाँच लिखा हटाओ, जीरो मारो। इस प्रकार से ध्यान रखना आपको, जितना पूछा है उतना ही लिखना है टू मार्क्स वाले क्वेश्चंस में, क्योंकि वहाँ पर आपको वर्ड्स की लिमिट दी हुई है, बाकायदा स्पेशल मेंशन किया हुआ है, ओनली पंद्रह शब्दों में आपको लिखना है, ठीक है। Question number three, what is focus, अवकेंद्र क्या होता है? <clears throat> तो अवकेंद्र क्या होता है, आपसे पूछा अवकेंद्र क्या होता है, तो ये लिखना है कि भाई भूगर्भ की जिस स्थान पर, भूगर्भ का वह स्थान जहां से भूकंप की उत्पत्ति होती है, किसकी, भूकंप की उत्पत्ति होती है, वही अवकेंद्र कहलाता है। अचानक ऊर्जा मुक्त होना, अगर आपको फिगर आता है तो आप इस प्रकार से फिगर भी बना सकते हैं। ये चलो सेंटर, ये तो हो गया अवकेंद्र, ठीक है। ये यहाँ पर मकान बने हुए हैं, ये पेड़ बने हुए हैं यहाँ पर, है ना, और यहाँ से निकलता है, ये होता है अधिकेंद्र। तो भूकंप की उत्पत्ति यहाँ से हो रही है, तो ये है अवकेंद्र। इस प्रकार से आप डायग्राम भी बनाकर, फिगर भी बनाकर समझाओगे तो एग्जामिनर को काफ़ी अच्छा पॉजिटिव इंप्रेशन पड़ेगा और आपको मार्क्स हाँ दो में से दो देते हैं। चलो इन्होंने चित्र भी बनाया है, इसमें सचित्र वर्णन किया, कहते हैं ना सचित्र वर्णन किया है। Question number four, write about volcanic hot spot. आपको वोल्केनिक हॉट स्पॉट्स के बारे में लिखना है पंद्रह शब्दों में। ज्वालामुखी तप्त स्थल के बारे में लिखिए, आपसे पूछा है ज्वालामुखी तप्त स्थल के बारे में लिखना है, ठीक है।
तो आपको सिंपल डेफिनेशन मैच करनी है, यहाँ पर लिखना है कि तप्त स्थल क्या होता है कि भाई जैसे ज्वालामुखी उद्गार होता है तो वो प्लेट के किनारे से ना होकर मध्य भाग से होता है। तो यही ज्वालामुखी तप्त स्थल होते हैं। कुछ अगर आपको उदाहरण याद है तो उदाहरण भी पेश कर सकते हैं, जैसे हवाई द्वीप, हवाई द्वीप। इसे एक आध उदाहरण दे दोगे ना तो एक क्वेश्चन का जो आंसर का है ना वो एक, एक सिनेरियो बहुत अच्छा बन जाएगा, एग्जामिनर के ऊपर एक इफेक्टिव पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, कोलोराडो, कोलोराडो पठार पर संक्षिप्त टिप्पणी। अब देखो साफ मेंशन क्या हुआ, संक्षिप्त टिप्पणी का मतलब पंद्रह से बीस शब्द में आपको संक्षिप्त लिखना है जितना आता है। मैप बनाओ तो मैप बनाओ तो बहुत अच्छा है वो भी, चलो इस प्रकार से आप मैप बना सकते हैं यूएसए का, फिर आप उसमें मेंशन कर सकते हैं। स्टार्टिंग में ये करना, पठार के बारे में पूछा तो पठार किस प्रकार का पठार है, तो ये है दोस्तों अंतः पर्वतीय पठार। अंतः पर्वतीय मतलब दो पठारों के मध्य स्थित है, ठीक है। और यह चूना पत्थर का से निर्मित पठार है, किससे, चूना पत्थर से निर्मित पठार है, ठीक है। गर्म और शुष्क परिस्थितियाँ यहाँ पर पाई जाती है, ठीक है। और एक और अच्छा पॉइंट है इसका, कोलो नाम से ही है, कोलोराडो नदी है वो यहीं से निकलती है, जो ग्रेट कैनियन बीहड़ बनाती है, जैसे अपनी चंबल बनाती है ना बीहड़, उसी प्रकार से। इस प्रकार के आप सोर्सेज डाल दोगे ना संक्षिप्त टिप्पणी, आपको दो में से दो नंबर तो बिल्कुल देंगे, लेकिन आप एक क्लीन नीट पॉइंट वाइज लिखना, ठीक है ना, उससे क्या एक एग्जामिनर पर एक अच्छा सा इफेक्ट पड़ेगा। Question number six, write a short comments on phacolith. Phacolith पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है। अब अगर आप फेकोलिथ के बारे में जानते हो तो सबसे अच्छा तो इसका ये कि अगर आप एक डायग्राम बना दोगे ना तो डायग्राम से जो इंप्रेशन पड़ेगा ना एग्जामिनर पर, तो वो एक काफ़ी मतलब शानदार इंप्रेशन पड़ेगा। यहाँ पर मैं लिख दीजिए आप अपनति, यहाँ पर लिख दीजिए अभिनति, और यह वाहक नलिका। तो वो डायग्राम देखकर अच्छा चलो ठीक है स्टूडेंट को आता है, चलो नंबर दे देते हैं, वो आपकी लाइन पढ़ेगा नहीं, ओनली देखेगा, देख के ही आपको मार्क्स देगा। तो इसकी लाइन काफ़ी डिफिकल्ट टाइप से लगती है। यह एक अंतर्वेद ज्वालामुखी स्थलाकृति है जिसका निर्माण जो मैग्मा होता है, मैग्मा के लहरदार रूप में जमा होने से बनता है। इस प्रकार से आप कर देना है, मेंशन कर देना है, लेकिन फिगर मेंशन करोगे बस सफिशियंट आपका आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, सवाना घास के मैदान का संक्षिप्त विवरण दीजिए। देखो सवाना ग्रासलैंड के बारे में आपको ब्रीफ में डिस्क्रिप्शन करना है, ठीक है। आप सभी जानते हैं सवान, सवाना कहाँ पर है, अफ्रीका में। तो शुरुआत इससे कर देना, अफ्रीका में स्थित है। कौन सा ये उष्ण कटिबंधीय, उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है, ठीक है। परिस्थितियां कौन सी पाई जाती हैं यहाँ पर, अर्धशुष्क, अर्धशुष्क परिस्थिति यहाँ पर पाई जाती है। हाँ, वर्षा का विवरण भी कर दीजिए यहाँ पर कि चलो यहाँ पर पिचहत्तर से सौ सेंटीमीटर तक वर्षा होती है, ठीक है, इतना आप लिख दो, सफिशिएंट है, पंद्रह शब्द हो गए। थोड़ा सा कहता है तो इसे कह सकते हैं विश्व का चिड़ियाघर भी इसको कहते हैं।
इतना मेंशन कर दोगे आपको अच्छे से मार्क्स मिल जाएंगे। भूकंप के लाभकारी प्रभाव बताइए, बेनिफिशियल इंपैक्ट्स ऑफ अर्थक्वेक। अब यहाँ से पूछा कि जो अर्थक्वेक आता है आपको उनको बेनिफिशियल इंपैक्ट क्या होता है, लाभकारी प्रभाव क्या होते हैं। आप सभी को पता है कि सबसे अच्छा प्रभाव तो ये होता है कि जो पृथ्वी होती है, पृथ्वी, तो पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है ना उसको समझने में सहायता मिलती है, ठीक है, वैज्ञानिकों को। दूसरा, हलचल होने से जो जलमग्न भूमि है वो ऊपर आ जाती है। अगर अंदर हलचल होएगी, अंदर हलचल होएगी तो यहाँ पे पानी है तो ऊपर की तरफ आएगी, तो इससे क्या एक उपजाऊ भूमि, कृषि योग्य भूमि का हमें भी प्राप्त होती है। ये भी एक अच्छा पॉइंट्स मिल सकता है इसका, ठीक है। और कई जगह समुद्र तटीय जो भूमि के भाग है वो ऊपर उठते हैं, उनसे क्या है नीचे धंस जाते हैं, सॉरी इनसे अर्थक्वेक से। तो यहाँ पर क्या है बंदरगाहों का निर्माण होता है, तो ये जो बड़े जहाज़ होते हैं ना वो पास किनारे पर ज़्यादा आ सकते हैं, तो ये एक अच्छा बेनिफिट पॉइंट्स है। इस प्रकार से आप मेंशन कर सकते हो पंद्रह शब्दों में। क्वेश्चन नंबर नाइन, वायुजनित पठार पर टिप्पणी करना आपको। जो वायुजनित पठार है उस पर आपको टिप्पणी पूछा है, ठीक है। तो नाम से ही आपको पता चल रहा है वायुजनित पठार मतलब वायु से निर्मित पठार। तो अपरदन क्रिया के द्वारा, अपरदन क्रिया द्वारा लाई गई मिट्टी, अपरदन क्रिया द्वारा लाई गई मिट्टी व अवसादों के अत्यधिक निक्षेपण से जो पठार निर्मित होते हैं वो होते हैं वायुजनित पठार। अब टिप्पणी तो कर दिया आपने, लेकिन अगर जब तक उदाहरण नहीं देंगे ना तो क्वेश्चंस का मजा नहीं आएगा उत्तर का। आप उदाहरण में लिख दीजिए पोतवार का जो पठार है कहाँ पर है ये, पड़ोसी देश पाकिस्तान में। एक उदाहरण लिख दीजिए, सफिशियंट है। दूसरा भी लिख सकते हो तो चीन में लोयस का पठार है, उत्तम उदाहरण है, ठीक है। इस प्रकार से आ, अच्छा क्वेश्चन, अच्छा आंसर हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर टेन, कास्ट मैदान को उदाहरण सहित समझाइए, explain karst plain with example. तो अब इसमें आपको एग्जाम्पल जब बोला कि सहित, तो एग्जाम्पल तो आपको लिखना ही लिखना है। सबसे पहले कास्ट मैदान के बारे में आपको बताना है कि चूने की जो चूने की सेल होती है ना, चूनों की सेलों वाले क्षेत्र में भूमिगत जल के अपरदन के जो अंतिम अवस्था होती है, अंतिम लास्ट स्टेज, जहाँ धरातलीय विषमताएं प्राप्त होने से कास्ट का मैदान बनता है। कुल मिलाकर बात यह है कि जो चूने की सेल से क्षेत्र से भूमिगत जल के अपरदन के बाद में अंतिम अवस्था में धरातलीय विषमताएं मिलती हैं। तो धरातलीय विषमताएं जहाँ प्राप्त समाप्त होने में प्राप्त होने वाली जो कास्ट का मैदान ही कहलाता है वो। उदाहरण आपको यहाँ पर बता सकते हैं आप कि भाई जैसे नैनीताल है, नैनीताल हुआ, अल्मोड़, यु-, युगोस्लाविया का अल्मोड़, नैनीताल तो भारत में ही आप सभी को पता है। इस प्रकार से उदाहरण सहित आप लिखोगे तो अच्छा होगा आपको। हाँ, एक क्वेश्चन तो काफ़ी अच्छा आया ये। मैदानों को सभ्यताओं का पालना क्यों कहा जाता है? Why are plains called the cradle of civilization? क्यों कहा जाता है मैदानों को? आप सभी को पता है मैदानों में तो जलोढ़ भूमि होती है, तो जलोढ़ भूमि होती है तो कृषि के लिए उपयोग होती है, ठीक है। नदियाँ होती है, ठीक है, जब कृषि के लिए उपयोगी, पशुपालन होंगे, पशुपालन होंगे सबसे ज़्यादा मानव भी यहीं रहेंगे। अब आप देख सकते हैं जैसे सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक है, नील घाटी सभ्यता, ठीक है, मेसोपोटामिया, इस प्रकार से आप इसलिए कह सकते हैं कि हाँ भी मैदानों की सभ्यताओं का पालना इसलिए कहते हैं हम क्योंकि यहाँ मानव भी ज़्यादा बसते हैं और यहाँ पर हर तरह की सुविधाएं हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एल्ब्रुस पर्वत का संक्षिप्त विवरण करना है आपको। एल्ब्रुस माउंटेन, अब आप सभी को पता है इसका लोकेशन कहाँ पर है, यूरोप। कौन सी पर्वत श्रृंखला? काकेसस। काकेसस कहाँ पड़ती है? रूस के बॉर्डर पर पड़ती है, ठीक है, जिसमें रूस की कुछ नदियों का भी उद्गम है। मेंशन करो तो कर दो, लेकिन पंद्रह शब्दों में आप इतना लिख दोगे ना, काकेसस पर्वत श्रृंखला यूरोप में लोकेशन है। और अगर आप इसको ये भी याद है कि पाँच हज़ार छः सौ बयालीस मीटर है, ये याद है, ठीक है, आपको अच्छा मार्क मिल जाएगा, नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा अजीब टाइप का है। प्रथम, द्वितीय, तृतीय श्रेणी के उच्चावच के नाम लिखिए, ठीक है। अब आपको प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी और तृतीय श्रेणी के लिखने हैं। अब आप सभी को पता है प्रथम श्रेणी में क्या होता है। प्रथम श्रेणी में होता है महाद्वीप व महासागर। द्वितीय श्रेणी में होते हैं पर्वत, पठार आदि। और जो तृतीय श्रेणी में होते हैं इसमें होते हैं डेल्टा, डेल्टा के अलावा घाटियाँ। इस प्रकार से आप नाम लिखने आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। पहला जो श्रेणी है इसमें महाद्वीप महासागर आएगा, दूसरे में पर्वत पठार आ गया, तीसरे में डेल्टा और ये आ गए, ठीक है। क्वेश्चन ग्रीन हाउस गैसेस, इसमें थोड़ा हम कलर चेंज कर लेते हैं, एक ही एक कलर से थोड़ा सा, ठीक है, हो गया। ग्रीन हाउस गैसों पर टिप्पणी कीजिए, comment on green house gases. अब आपको पूछा है ग्रीन हाउस गैसेस पर आपको कमेंट करना है, ठीक है, जी एच जी पर। तो आप जब कमेंट करोगे तो लास्ट में आपको ग्रीन हाउस गैसेस मेंशन करनी है, नाम बाकायदा कि कौन कौन सी ग्रीन हाउसेस गैसेस है, ठीक है। और ये लिख सकते हैं कि आप वायुमंडल में जो सौर विकिरण है, मतलब ये एक तरह से टेम्परेचर इंक्रीज करने का कार्य करती है। इस प्रकार से आप दो तीन पॉइंट्स लिखोगे ना, हरित गृह गैस भी कहते हैं इनको, ठीक है। इस प्रकार से आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, लेकिन ग्रीन हाउस गैसेस के नाम अवश्य आपको मेंशन करना है। अंतः पर्वतीय पठार को उदाहरण सहित समझाइए। अंतः पर्वतीय नाम से आपको पता है, अंतः पर्वतीय दो पर्वतों के बीच में स्थित पठार अंतः पर्वतीय पठार कहलाता है। उदाहरण आपको मेंशन कर देना है। सबसे पहले तो आप तिब्बत का पठार आप सभी जानते हैं अंतः पर्वतीय पठार है। बोलीविया का पठार भी अंतः पर्वतीय पठार है। इस प्रकार से आप दो एग्जाम्पल भी साथ में पेश कर दोगे ना, बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। यरूशलेम विवाद क्या है, इस पर संक्षिप्त टिप्पणी आपको करना है। तो यरूशलेम विवाद का एक पवित्र स्थान है जो यहूदी के लिए भी है, ईसाइयों का भी है और इस्लाम मतलब मुस्लिमों के लिए भी है। ये पवित्र स्थान है, यहाँ पर सब अपना अपना दावा करते हैं, ठीक है। तो इस चक्कर में इजराइल और हमास के बीच में यहाँ पर मतलब एक जंग सी छिड़ी हुई है, ठीक है, कि ये हमारा अधिकार है, हमारा अधिकार है। इस प्रकार से आप मेंशन कर दो, कुछ करंट इश्यूज डाल दो इसमें, इसमें आपका आंसर एक सफिशिएंट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
पेलियो पेलियोजोइक पुराजीवी महाकल्प महाकल्प के कल्पों के नाम आपको लिखने हैं। पेलियोजोइक पुराजीवी महाकल्प के कल्पों के आपको नाम लिखना है। तो आप सभी को पता है कि ये होते हैं सिक्स कल्प, ठीक है। एक एक का नाम हम आपको बता रहे हैं। पहला है नाम यहाँ पर कैम्ब्रियन, दूसरा है ऑर्डोविशियन, ऑर्डो, आपको राइटिंग समझ में नहीं आता आपको मॉडल आंसर की भी प्रोवाइड करवा देंगे, आपसे कॉन्टैक्ट कीजिए जस्ट, है ना। सिलूरियन, फोर्थ है डिवोयन, डिवोनियन, डिवोनियन, फिफ्थ है कार्बोनिफेरस, कार्बोनिफेरस और लास्ट है पर्मियन। इस प्रकार से छह कल्प है, ठीक है। मोनाकिया पर्वत का संक्षिप्त विवरण करना है। अब संक्षिप्त विवरण में सबसे पहले इसका लोकेशन कहाँ पर, ये हवाई द्वीप का सर्वोच्च पर्वत है, ठीक है। इसकी ऊंचाई है चार हज़ार दो सौ सात मीटर, ठीक है। बस इतना लिख दो, सफिशियंट है। एक पॉइंट और आप लिख सकते हो तो लिख सकते हो कि ये माउंट एवरेस्ट से भी ऊंचा है अगर देखा जाए तो। नेक्स्ट है पामीर का पठार। पामीर पठार को विश्व की छत क्यों कहते हैं, रूफ ऑफ द वर्ल्ड क्यों कहते हैं? क्योंकि इसलिए कहते हैं कि यहाँ पे जो जितने भी पर्वत है, हम आपको एक अच्छे से समझाते हैं इसको। एक तो ये उच्च भूमि क्षेत्र है, ठीक है, और ऊंची पर्वत श्रेणी यहाँ पर पाई जाती है, जैसे तियानसा, तियानशान, कुनलुनसान, हिमालय, हिंदुकुश, सुलेमान, ये ये सब मिलकर एक छत, छत का मतलब एक छत बना, जैसे मकान की छत होती है ना, इस प्रकार से एक छत के रूप में होते हैं ये, है ना। तो ये इसलिए इनको विश्व की छत कहते हैं, इसलिए पामीर का पठार को विश्व की छत इसीलिए कहते हैं, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन आ गया, पहले आपसे पूछा था हॉट डेजर्ट, अब आपसे पूछा है चार ठंडे मरुस्थलों के नाम लिखना है। अब ठंडे मरुस्थलों के नाम आपको बताते हैं। एक तो अंटार्कटिका, आप सभी जानते हैं कि भाई ठंडी जगह तो अंटार्कटिका, और दूसरा आर्कटिक, ये तो आप देख के लिख सकते हो अंटार्कटिका और आर्कटिक। और एक और आपने नाम सुना है टकला मकान, टकला माकन, मकान नहीं टकला माकन मरुस्थल। और एक और है पेंटागोनिया, ये सारे ठंडे मरुस्थल है। हम, हम आपको और नाम बताते हैं, जैसे लद्दाख है, लद्दाख का मरुस्थल भी ठंडा मरुस्थल है। ग्रेट बेसिन, नाबी मरुस्थल, ये भी ठंडा मरुस्थल है। आपको चार पूछा है चार ही लिखना है, है ना, पांच पूछा है तो पांच लिखना है, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन पाँच वाले, ठीक है, प्रत्येक क्वेश्चन के उत्तर पाँच नंबर में देने हैं। भूकंप विज्ञान के आधार पर पृथ्वी की आंतरिक संरचना के क्या अनुमान लगाए गए हैं? भाई भूकंप विज्ञान के आधार पर पृथ्वी की आंतरिक संरचना के क्या अनुमान लगाए गए हैं? भाई भूकंप विज्ञान से क्या अनुमान लगा सकते हैं पृथ्वी की आंतरिक संरचना पर? अब एक प्रकार से भूकंप की तरंगें आती है तो वो वक्राकार होती है, वक्राकार मार्ग पर चलती है, तो इससे प्रमाणित होता है कि भीतर में जो घनत्व मिलता है ना वो आंतरिक भागों की ओर बढ़, बढ़, मतलब बढ़ता है, बढ़ता है घनत्व, इस प्रकार से ये मिल सकता है। और जो एस तरंगें होती है वो तरल पदार्थ से नहीं, नहीं गुजरती, वो मतलब तरल पदार्थ से नहीं गुजरती है, उनतीस सौ गहराई के बाद विलुप्त हो जाती है। इस प्रकार से प्रमाणित होते हैं। इस प्रकार से जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना है उसका अनुमान लगाया जाता है भूकंप विज्ञान से। इस प्रकार से आप चार पांच पॉइंट्स मेंशन कर दीजिए।
क्वेश्चन टू, सहारा मरुस्थल का विवरण दीजिए। सहारा मरुस्थल का आपको विवरण देना है। सबसे पहले इसका आपको लोकेशन देना है कि अफ्रीका में स्थित सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा और गर्म मरुस्थल है, हॉट डेजर्ट है, ठीक है। ये लिख दीजिए ग्यारह देशों में है ये अफ्रीका में, ठीक है। और ये हम्माद और पथरीला मरुस्थल है, ये भी आप मेंशन कर दीजिए। यहाँ पर जो प्रमुख जनजातियाँ हैं उनका नाम आप मेंशन कर दीजिए, जैसे तुआरेन हुई और बेदुइन हुई, ये दो जनजातियाँ प्रमुख है। मरुस्थल में उच्च दैनिक तापांतरण पाया जाता है, सर्वोच्च तापमान ऐसे यहाँ पर अभिलेखित किया जाता है। इस प्रकार से सहारा मरुस्थल है, पशुपालन के लिए भी अच्छा है ये। इस प्रकार से आप लिखोगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर तीन है, थ्री, विकास की अवस्था के आधार पर पठारों का वर्गीकरण कीजिए। अब देखो आपसे पठारों का वर्गीकरण पूछा है, लेकिन किस आधार पर? विकास की अवस्था के आधार पर। अब पठारों का वर्गीकरण तो कई तरह से हो सकता है, ठीक है, लेकिन आपसे क्वेश्चन में पूछा है कि विकास की अवस्था के आधार पर, ठीक है, तो उसी आधार पर लिखना है। तो विकास की अवस्था के आधार पर आपको बता दें, एक तो नवीन पठार होता है, प्रौढ़ होता है विकास की अवस्था के आधार पर, फिर वृद्धावस्था वाला होता है और पुनर्नियुक्त पठार होता है। ये चारों का वर्णन करना है, हल्का हल्का एक एक एग्जाम्पल्स देना है, ये उत्तर हो जाएगा। पठारों का वर्गीकरण हर तरह से नहीं करना है, जैसे पूछा है विकास की अवस्था तो उसी हिसाब से आपको वर्गीकरण करना है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, अब देखो यहाँ पर भी मैदानों के विभिन्न प्रकार बताइए। State the various types of plains. Plains के जो मतलब प्रकार है वो बताएं आप। अगर साइंटिफिक तरीके से देखा जाए तो दो प्रकार हैं इनके, अपरदनात्मक, एक तो अपरदनात्मक है और एक है निक्षेपणात्मक। ये तो है साइंटिफिक तरीके से, अगर आप अच्छा उत्तर देना चाहते हो तो ठीक है, और अच्छा उत्तर नहीं देना चाहते हो तो आप कुछ भी लिख सकते हो, डायरेक्ट जलोढ़ मैदान लिख सकते हो, लोएस मैदान, झील निर्मित मैदान और नदीकृत मैदान, इस प्रकार से आप कुछ भी लिख सकते हो प्रकार तो। लेकिन अगर आप इस प्रकार से क्वेश्चंस को शुरू करेंगे तो आपका आंसर में जो मार्किंग है, नंबर भी अच्छे आपको मिलेंगे, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इतना ही लेकर आते हैं क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो हम शॉर्ट वीडियो बना रहे हैं, कोई भी प्रकार आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हाँ भाई ये दिक्कत है, आंसर की आपको मिल जाएगी, ये मॉडल की मिल जाएगी आपको। आप बस आपकी तैयारी करते रहिए, एस डी एम बनिए, आर पी एस बनिए, ठीक है। और YouTube channel ऐसे ही देखते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, एंजॉय कीजिए स्टडी में।